नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, आज हम reet mains एग्जाम 2023 के लिए शैक्षणिक रीति विज्ञान का पेपर नंबर आठ हल करने वाले हैं। देखिए, वैसे तो शैक्षणिक रीति विज्ञान में 25 प्रश्नों की टेस्ट सीरीज चला रखी थी, अब लेकिन आज के इस वीडियो में आपको 30 वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने को मिलेंगे साथियों। और ये जो 30 वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं रीति विज्ञान के, ये reet mains एग्जाम लेवल 1 और reet mains एग्जाम लेवल 2 के लिए बेहद ही उपयोगी है। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या एक में आपसे क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न नंबर एक में चलते हैं। प्रश्न नंबर एक क्या है आपके, भाषा शिक्षण में बहुमुखी प्रयास का अभिप्राय है। आगमन विधि का प्रयोग करना, तकनीक का प्रयोग करना, सभी विषयों के शिक्षण में भाषा पर बल देना और अनेक अध्यापकों द्वारा भाषा का शिक्षण करवाना। तो साथियों, इनमें से भाषा शिक्षण में एक शब्द आता है बहुमुखी प्रयास की, हमें भाषा शिक्षण में बहुमुखी प्रयास करना चाहिए। तो बहुमुखी प्रयास का जो उचित अर्थ है वो आपसे प्रश्न संख्या एक में पूछा गया है। पहले प्रश्न का सही आंसर देख लेते हैं। देखिएगा, प्रश्न संख्या एक में जो सही उत्तर है वो रहेगा विकल्प नंबर तीन। भाषा के अलावा जैसे हम अन्य कोई और भी विषय पढ़ाते हैं तो उन विषयों में, उन विषयों के शिक्षण में भी यदि हम भाषा पर बल देते हैं तो यही भाषा शिक्षण में बहुमुखी प्रयास कहलाता है। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न संख्या एक का सही आंसर है मित्रों। प्रश्न संख्या दो की ओर बढ़ते हैं। देखिए, प्रत्येक जो प्रश्न है एक नंबर का है और तीस में से आप जितने प्रश्नों को सही करते हो लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और साथ ही देखिएगा, यहाँ पर अगर प्रश्न गलत करते हो तो एक बटा तीन नंबर आपके कम किए जाएंगे मित्रों, माइनस मार्किंग इस टेस्ट में है। प्रश्न संख्या दो क्या है, यदि कोई छात्र अशुद्ध लिखता है तो आप क्या करेंगे? निदानात्मक परीक्षण, उपचारात्मक शिक्षण, माँ बाप से शिकायत करेंगे या उसको दंड देंगे। तो देखो, प्रश्न की पूछ रहा है कोई छात्र क्या कर रहा है, अशुद्ध लिख रहा है। तो अशुद्ध लिख रहा है, हमको पता है कि भाई उसकी क्या कमी है, अशुद्ध लिखना। तो निदान तो करेंगे नहीं, अब हमें उसकी कमी का पता है तो हम उसका क्या करेंगे साथियों, उपचार करेंगे। ठीक है, उपचारात्मक शिक्षण हम उसका करेंगे। विकल्प नंबर जो दो है आपके प्रश्न संख्या दो का सही आंसर होगा साथियों। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं प्रश्न नंबर तीन को। तीसरे प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, मूल्यांकन उपयोगी है विद्यार्थी की प्रगति जानने में, छात्र का आचरण जानने में, छात्र का वजन जानने में और इनमें से कोई भी नहीं। देखो, मूल्यांकन उपयोगी है, कोई नहीं वाला विकल्प आपका आंसर होता ही नहीं है, तो फिर इसको तो आप हटा दो। आचरण जानना, वजन जानना और प्रगति जानना, तीनों में से जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो कौन सा विकल्प है साथियों, विकल्प नंबर एक है। मूल्यांकन किसमें उपयोगी है, विद्यार्थी की प्रगति जानने में मूल्यांकन उपयोगी है। प्रथम विकल्प आपके तीसरे प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ते हैं।
देखिएगा चौथा प्रश्न देखेंगे, उससे पहले ऐप पर जो study with PN Lodha application है, इस पर दिनांक दो एक दो हज़ार तेईस का शेड्यूल बता देता हूँ साथियों। आपके आज सिक्स वन फोर्टी नाइन वाला जो कोर्स है reet mains exam level एक प्लस लेवल दो के लिए, उस पर शैक्षिक परिदृश्य पेपर नंबर बारह आएगा। एसएसटी का पेपर एसएसटी लेवल टू, ठीक है, सामाजिक वाले जो है लेवल दो सब्जेक्ट, ठीक है, लेवल दो में जिनके सामाजिक सब्जेक्ट है उनके पेपर नंबर चौदह आएगा। लेवल एक एसएसटी में पेपर नंबर चार आएगा। लेवल दो साइंस में पेपर नंबर आपके तेरह आएगा। और साथ ही राजस्थान अध्ययन का जो कोर्स है नाइन्टी नाइन वाला, इसमें कक्षा छः सात आठ नौ दस ग्यारह की तो राजस्थान अध्ययन की किताबें हमने कंप्लीट कर ली है। कक्षा बारहवीं की जो किताब चल रही है इसका अध्याय नंबर चार आपके 99 वाले कोर्स में अपलोड किया जाएगा साथियों। तो इस प्रकार ऐप का शेड्यूल रहने वाला है। देखिएगा ऐप का, अगर आपने ऐप को डाउनलोड नहीं कर रखा है तो मैंने डाउनलोड का जो लिंक है कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, या फिर प्ले स्टोर पे जाइए और study with PN Lodha लिखोगे तो आपको ऐप मिल जाएगा साथियों, जिसमें आप पिछले 190 से भी अधिक जो टेस्ट है, अगर आप एक सौ उनचास वाला कोर्स अब भी ज्वाइन करते हो तो 190 से भी अधिक टेस्ट आपको अभी से उपलब्ध हो जाएंगे। जो पिछले जितने तीन महीनों में टेस्ट डाले ना, ढाई तीन महीनों में, वो सभी आपको उपलब्ध हो जाएंगे साथियों। ये पेपर लेवल एक प्लस लेवल दो वालों के लिए है, reet mains एग्जाम के लिए। प्रश्न नंबर चार को देखते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर चार को, अच्छी परीक्षा में आवश्यक है विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, विभेदीकरण और इनमें से सभी। तो एक जो अच्छी परीक्षा होती है इसमें विश्वसनीयता का भी होना जरूरी होता है, वस्तुनिष्ठता का भी होना जरूरी होता है और विभेदकारी मतलब छात्रों में अंतर करने वाली, ये सारी जो, ये सारे जो गुण हैं ये एक अच्छी परीक्षा में आवश्यक होते हैं साथियों। अतः इनमें से सभी वाला जो चौथा विकल्प है प्रश्न संख्या चार का सही आंसर होगा। पांचवें प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पाँच में क्या है आपके, देखिएगा प्रश्न पाँच को, योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक है जॉन ड्यूवी है, किलपेट्रिक है, डाल्टन है और अरस्तु है। तो इनमें से योजना शिक्षण विधि जो है इसके प्रवर्तक कौन है साथियों? प्रश्न पाँच का सही उत्तर बताइए। पांचवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो किलपेट्रिक ने कौन सी विधि दी है, जॉन ड्यूवी ने कौन सी विधि दी है, अरस्तु ने कौन सी दी है और डाल्टन ने कौन सी दी है। यहाँ पर हमें सिर्फ ये मतलब है कि योजना किसने दी है। तो योजना शिक्षण विधि जो है ये जॉन ड्यूवी ने विचार दिया था करके सीखना, और विधि दी थी किलपेट्रिक ने। योजना शिक्षण विधि किसने दी मतलब किलपेट्रिक ने दी साथियों। तो योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक भी कौन हुए? किलपेट्रिक हुए। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर पाँच का सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ेंगे साथियों, छठा प्रश्न देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर छह को, छोटे बालकों की कल्पना शक्ति विकसित करने का माध्यम है। महापुरुषों की जीवनियाँ, रसानुभूति कविताएं, पौराणिक गाथाएं और परियों की कहानी। दिए गए विकल्पों में से हमें छोटे बच्चों की क्या करना है, कल्पना शक्ति का विकास करना है। तो दिए गए विकल्पों में से जो सबसे बेस्ट आंसर है उसका चयन आपको करना है। तो देखो, अगर हमें छोटे बालकों में कल्पना शक्ति विकसित करनी है तो उनके लिए सबसे बेस्ट मानी जाती है परियों की कहानी। किन की कहानियाँ साथियों? परियों की कहानियाँ छोटे बच्चों में सर्वाधिक कल्पना शक्ति का विकास करती है। आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम में। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर छः का सही आंसर है। प्रश्न नंबर सात को देख लेते हैं। देखिए, अधिकतर प्रश्न पिछले एग्जामों में आए हुए हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। शिक्षण के सिद्धांत है, प्रेरणा का सिद्धांत, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत और इनमें से सभी। तो इनमें से जो आपको शिक्षण का सिद्धांत लग रहा है उसका चयन प्रश्न संख्या सात में करना है। मित्रों, सातवें प्रश्न का आंसर देखें कि कौन सा विकल्प आपके सातवें प्रश्न का उत्तर होगा। तो भाई, शिक्षण के सिद्धांतों में प्रेरणा का सिद्धांत भी शामिल होता है, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत भी शामिल होता है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत भी शामिल होता है। मतलब ये सारे सिद्धांत जो है शिक्षण के सिद्धांतों में शामिल होते हैं। तो विकल्प नंबर चार जो है इनमें से सभी, ये आपके प्रश्न संख्या सात का सही आंसर है। आठवें प्रश्न को देख लेते हैं मित्रों। आठवें प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, देखिएगा प्रश्न नंबर आठ को। प्रश्न पत्र तैयार करने से पूर्व निम्न में से किस प्रपत्र को तैयार करना आवश्यक नहीं है? पूरक पत्रक को, नील पत्र को, ब्लू प्रिंट को और आधार पत्रक को। तो प्रश्न पत्र तैयार करने से पूर्व जिस प्रपत्र को तैयार करना आवश्यक नहीं है वो आपको बताना है। देखो, अगर हम बात करें तो हम एक प्रश्न पत्र मतलब जो पेपर है उसको तैयार कर रहे हैं, तो इसके लिए नील नील पत्र जिसको ब्लू प्रिंट भी कहा जाता है और आधार पत्रक भी कहा जाता है। तो ये नील पत्र है, ब्लू प्रिंट है, आधार पत्रक है, अलग अलग चीज़ें नहीं है, ये एक ही है। मतलब ये एक ही है तो फिर आपका कौन सा आंसर रहेगा? पूरक पत्र का आंसर रहेगा साथियों। प्रश्न पत्र तैयार करने से पूर्व हमें पूरक पर जो पत्रक होता है इसको तैयार करना आवश्यक नहीं माना गया है। प्रथम विकल्प आपके प्रश्न आठ में सही उत्तर है। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ेंगे तो नौवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या नौ में क्या है? दृश्य श्रव्य सामग्री नहीं है, छायाचित्र, दूरदर्शन, चलचित्र और नाटक। इनमें से जो दृश्य श्रव्य सामग्री नहीं है उसका चुनाव प्रश्न संख्या नौ में करना है। देखो, दृश्य श्रव्य जिसमें दिखाई भी देता है और सुनाई भी देता है, तो नाटक भी हम देखते भी है सुनते भी है, दूरदर्शन में भी हम देखते भी है सुनते भी है, छायाचित्र या चलचित्र, तो इसका सही आंसर रहेगा साथियों विकल्प नंबर एक। जो छायाचित्र होता है, छायाचित्र का मतलब किससे लिया जाता है? जो इमेज होती है ना, इमेज मतलब चित्र जो होता है साथियों, ठीक है, चित्र फोटो जिसको हम कहते हैं, इसी को छायाचित्र के नाम से जाना जाता है। तो फिर ये सिर्फ एक दृश्य सामग्री है, न कि श्रव्य दृश्य। चलचित्र बाकी एक श्रव्य दृश्य है, ये तीनों श्रव्य दृश्य है, किसको छोड़कर? पहले वाले विकल्प को छोड़ करके। प्रश्न संख्या नौ में आपके प्रथम विकल्प सही है। दसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं मित्रों। दसवें प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है?
उपलब्धि परीक्षण के कितने सोपान होते हैं? एक सोपान, दो सोपान, तीन सोपान और चार सोपान। तो उपलब्धि परीक्षण के सोपानों की संख्या प्रश्न संख्या दस में पूछी गई है और दसवें प्रश्न में जो सही उत्तर है वो कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? विकल्प नंबर चार। उपलब्धि परीक्षण के सोपान चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? परीक्षण की योजना बनाना, पदों की रचना करना, पदों का चयन करना और परीक्षण का मूल्यांकन करना। ये चारों क्या है साथियों? उपलब्धि परीक्षण के सोपान। और उपलब्धि परीक्षण कितने प्रकार से लिए जा सकते हैं? दो प्रकार से लिए जा सकते हैं, व्यक्तिगत रूप से भी और सामूहिक रूप से भी। ठीक है, लिए कितने जा सकते हैं तो दो, सोपान कितने होते हैं तो चार। याद रखिएगा इस चीज को। प्रश्न संख्या दस में कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? आपके जो चौथा विकल्प है ये आपके दसवें प्रश्न का सही आंसर है। क्लियर है सभी के यहाँ तक? तो चलिए आगे प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए ग्यारहवें प्रश्न को देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या ग्यारह में क्या है? शिक्षण के उपागम हैं पाठ संसर्ग उपागम, रचना शिक्षण उपागम, एक व दो दोनों हैं और इनमें से कोई भी नहीं। क्या बता रखा है आपको कि कोई नहीं वाला जो विकल्प होता है ये आपका आंसर नहीं होता है साथियों। तो शिक्षण के उपागमों पर हम चर्चा करें तो पाठ संसर्ग उपागम भी शिक्षण का उपागम है और रचना शिक्षण उपागम भी शिक्षण का उपागम है। मतलब पहला भी है और दूसरा भी है। तो तीसरे विकल्प में क्या दे रखा है? एक व दो दोनों, अर्थात यहाँ पर प्रश्न संख्या ग्यारह में जो आपके तीसरा विकल्प है प्रश्न ग्यारह का सही आंसर होगा। बारहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों। प्रश्न संख्या बारह में आपसे क्या पूछ रहा है देख लेते हैं बारहवें प्रश्न को। देखिएगा प्रश्न नंबर बारह है, आगमन विधि के रूपों की संख्या है। पाँच है इसके रूप, दो है इसके रूप, सात है इसके रूप और तीन है इसके रूप। देखो ये प्रश्न भी आया हुआ है, ठीक है, एग्जाम में इस प्रश्न को भी पूछा जा चुका है। आगमन विधि के रूपों की संख्या की बात करें तो इसके कितने रूप होते हैं भाई? इसके दो रूप होते हैं। रूपों की बात की जा रही है साथियों। जबकि अगर प्रश्न यूं पूछ ले कि आगमन विधि में कितने शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है, तो आगमन विधि में शिक्षण सूत्रों की बात करें तो पांच शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है और आगमन विधि के रूपों की बात करें तो इसके दो रूप माने जाते हैं। क्लियर है? आगमन विधि जो कि जिसमें पहले उदाहरण दिए जाते हैं और उदाहरण के आधार पर छात्रों से जो है नियम निकलवाए जाते हैं साथियों। वैज्ञानिक विधि मानी जाती है, बाल केंद्रित या छात्र केंद्रित विधि भी इसको माना जाता है। तो आपके प्रश्न बारह में कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? जो विकल्प नंबर दो है जिसमें दो दे रखा है, ये आपके प्रश्न संख्या बारह का सही उत्तर है। तेरहवां प्रश्न देख लेते हैं। पहले भी मैंने बता रखा है, बहुत सारे जो साथी है वो कमेंट करते हैं कि सर आप जो ऐप है STUDY WITH PN LODHA उसमें 149 वाला जो कोर्स है इस पर मैराथन टेस्ट अपलोड क्यों नहीं कर रहे हो? तो मैंने बहुत बहुत बार बोल दिया है कि 5 जनवरी से, कब से साथियों? 5 जनवरी से आपके ऐप पर 149 वाले कोर्स में मैराथन टेस्ट संपूर्ण 150 प्रश्न लेवल एक के लिए अलग और लेवल दो के लिए अलग से आयोजित किए जाएंगे। क्लियर है सभी के? तो आप बिल्कुल इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिएगा।
प्रश्न नंबर तेरह को देख लेते हैं। तेरहवें प्रश्न में क्या है? प्रश्न नंबर तेरह है, प्रिंट मीडिया में सम्मिलित नहीं किया जा सकता है। समाचार पत्र को, पत्रिकाओं को, पाठ्य पुस्तक को या विद्यालय पत्रिकाओं को। तो इनमें से जिसे प्रिंट मीडिया में सम्मिलित नहीं किया जा सकता है या नहीं किया जाता है, उसका चयन आपको प्रश्न संख्या तेरह में करना है। साथियों आंसर देखें प्रश्न नंबर तेरह में कि भाई कौन सा विकल्प आपके प्रश्न तेरह का सही उत्तर है, तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपके विकल्प नंबर तीन। पाठ्य पुस्तक जो है इसको प्रिंट मीडिया में सम्मिलित नहीं किया जा सकता है साथियों। पत्रिकाओं को भी, समाचार पत्र को भी और विद्यालय पत्रिकाओं को भी, इन तीनों को ही प्रिंट मीडिया में सम्मिलित किया जाता है। भाई पाठ्य पुस्तक तो क्या आपके सिलेबस के अनुसार होती है और ये चीज़ें एक्स्ट्रा होती है जिनसे आप नॉलेज ग्रहण करते हो, प्रिंट मुद्रित होती है, ठीक है। तो विकल्प एक, दो, चार ये आपका आंसर नहीं है। आपका आंसर कौन सा रहेगा? विकल्प नंबर तीन सही रहेगा प्रश्न तेरह में। चौदहवां प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर चौदह में क्या है? एस I T E क्या है? एक टीवी चैनल है ये एक, या फिर उपग्रह अनुदेशनात्मक दूरदर्शन प्रयोग है, एक व दो दोनों और इनमें से कोई भी नहीं। साथियों ये क्वेश्चन भी रीट एग्जाम 2016 में पूछा जा चुका है। देखो आ, मैंने खुद ने रीट एग्जाम 2016 दी थी, ठीक है, वो तो उस एग्जाम में हिंदी सब्जेक्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो कोई ना को तो मैंने हटा दिया। अब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्या होता कि एस I T E नाम ही पहली बार सुना है, अब तो आप फिर भी पढ़ रहे हो इन चीज़ों को क्योंकि ये चीज़ें पूछी जा चुकी है। तो एस I T जब मैंने क्वेश्चन को देखा तो मैंने सोचा कि टीवी चैनल है या फिर उपग्रह अनुदेशनात्मक दूरदर्शन प्रयोग है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो गया। और अधिकतर ऐसी स्थिति में जब कुछ भी याद नहीं हो, माइनस मार्किंग थी नहीं उस टाइम पे, तो फिर मैंने तीसरा विकल्प लगा दिया एक व दो दोनों, जो कि गलत था। इसका जो सही आंसर है वो है विकल्प नंबर दो, एस I T E एक उपग्रह अनुदेशनात्मक दूरदर्शन प्रयोग है साथियों। विकल्प दो आपके चौदहवें प्रश्न का सही आंसर है। देखो बिल्कुल भी, अब मैंने तो तीसरा विकल्प लगा दिया था, लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी, अब अपन क्या करते हैं, अगर अपने को प्रश्न याद नहीं और उपरोक्त सभी विकल्प में है तो हम उसको लगा देते हैं। कब? जब माइनस मार्किंग नहीं रहे। आपके यहाँ पहला दूसरा विकल्प दे रखा है, तीसरे में एक व दो दो दोनों दे रखा है तो हम उसको लगा देते हैं। कब? जब आपके माइनस मार्किंग ना हो। लेकिन माइनस मार्किंग है और बिल्कुल एक परसेंट भी प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है तो फिर रिस्क मत लेना इस बार, ठीक है। इस चीज़ को अभी से समझने की कोशिश करना भाई। सेकंड विकल्प चौदहवें प्रश्न में सही है। प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे। पंद्रहवां प्रश्न देखेंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की उपयोगिता का प्रमुख कारण है विचारों की अभिव्यक्ति, निष्पक्ष मूल्यांकन, पाठ्यक्रम व्याप्ति और छात्रों का हित। तो देखो जो ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होते हैं इनकी उपयोगिता क्यों मानी जाती है कि भाई यार ये प्रश्न बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं।
तो इसका सबसे जो महत्वपूर्ण कारण है वो है निष्पक्ष मूल्यांकन। इसमें पक्षपात रहित मूल्यांकन होता है, ठीक है ना, किसी भी प्रकार का पक्षपात इसमें नहीं किया जा सकता है। क्योंकि दूसरा विकल्प अगर किसी बच्चे ने रखा रखा है और आप पहला, उसका आंसर क्या है, पहला है, तो उसको जीरो बिल्कुल भी नंबर नहीं मिलेंगे, या तो पूरे मिलेंगे या बिल्कुल भी, पक्षपात नहीं कर सकते हो आप उसमें। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की उपयोगिता का सबसे प्रमुख कारण निष्पक्ष मूल्यांकन को माना जाता है। सेकंड विकल्प पंद्रहवें प्रश्न में सही है साथियों। प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ेंगे, देखेंगे प्रश्न नंबर सोलह को। विचारों की अच्छी अभिव्यक्ति किस प्रकार के प्रश्नों में हो सकती है? वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में, लघुत्तरात्मक प्रश्नों में, अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों में और निबंधात्मक प्रश्नों में। तो विचारों की अच्छी अभिव्यक्ति की बात की जा रही है, जिस प्रकार के प्रश्नों में विचारों की अच्छी अभिव्यक्ति हो सकती है। देखो वस्तुनिष्ठ, अति लघुत्तरात्मक को तो हटा दो, दूसरा या चौथा, तो इन दोनों में से जो बेस्ट आंसर है वो विकल्प नंबर चार रहेगा भाई। निबंधात्मक टाइप के जो प्रश्न होते हैं, निबंधात्मक मतलब दो सौ से चार सौ शब्दों वाले, पाँच सौ शब्दों वाले, मतलब बड़े प्रश्न। साथियों बड़े मतलब प्रश्न तो बड़े क्या, उत्तर उनके बड़े होते हैं जो निबंधात्मक प्रश्न होते हैं। तो इसमें हम अपने विचारों को अच्छी तरह से अभिव्यक्त कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में तो खुद के विचार बिल्कुल भी अभिव्यक्त आप नहीं कर सकते हो, ना ही अति लघुत्तरात्मक में। लघुत्तरात्मक में थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन अच्छी अभिव्यक्ति सबसे बेस्ट के आंसर रहेगा निबंधात्मक प्रश्न। फोर्थ विकल्प सोलहवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर सत्रह की ओर बढ़ेंगे साथियों, सत्रहवां प्रश्न देखेंगे। किसने मूल्यांकन प्रक्रिया को त्रिमुखी बताकर त्रिकोण के रूप में प्रस्तुत किया? एच सी मॉरिसन ने, हर्बर्ट ने, बी एस ब्लूम ने और क्रेथवाल ने। तो मूल्यांकन प्रक्रिया को क्या बताया? त्रिमुखी बताया। और मूल्यांकन को किस रूप में प्रस्तुत किया? त्रिकोण के रूप में। तो हर्बर्ट ने तो ऐसा किया नहीं, नहीं मॉरिसन ने, क्रेथवाल या ब्लूम। तो इनमें से जो सही आंसर है साथियों सत्रहवें प्रश्न में वो आपके थर्ड विकल्प सही रहेगा। बेंजामिन ब्लूम के द्वारा मूल्यांकन प्रक्रिया को कैसा बताया कि त्रिमुखी प्रक्रिया है और त्रिकोण के रूप में इसको प्रस्तुत किया किसने? बी एस ब्लूम ने। थर्ड विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न का सही आंसर है। अठारहवां प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर अट्ठारह में क्या है आपके? उपचारात्मक शिक्षण द्वारा अध्यापकों की कमियों को दूर करते हैं, छात्र की कमियों को दूर करते हैं, अध्यापक व छात्रों की कमियों को दूर करते हैं और कोई नहीं। तो कोई नहीं को आप हटा दो। अब इस प्रश्न में कंफ्यूजन ये होता है कि यार क्या इसमें छात्र की ही कमियां दूर करते हैं या फिर अध्यापक को भी इसमें शामिल कर लिया जाता है, ये कंफ्यूजन हो सकता है साथियों आपके। अगर हम बात करें उपचारात्मक शिक्षण की, तो उपचारात्मक शिक्षण अध्यापकों के लिए नहीं होता है साथियों, बल्कि किन के लिए होता है? छात्रों के लिए। छात्र की कमियों को दूर किया जाता है किसमें? उपचारात्मक शिक्षण में। और छात्र की कमियों को देखा जाता है किसमें? निदानात्मक परीक्षण में। क्लियर है दोनों? निदानात्मक में छात्र की कमियों को देखा जाता है, उपचारात्मक छात्र की कमियों को दूर किया जाता है। तो अठारहवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प सही रहेगा। उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर उन्नीस।
उच्चारण संशोधन का कार्य किस कक्षा में करना चाहिए? प्रारंभिक कक्षा में, माध्यमिक कक्षा में, उच्च माध्यमिक कक्षा में या उच्च कक्षाओं में? तो इनमें से उच्चारण संशोधन का कार्य, अब देखो उच्चारण बालक कोई भी शब्द बोलता है सही से नहीं उच्चारण उसका कर रहा है तो इसका संशोधन क्या उच्च कक्षाओं में करोगे? बल्कि इस चीज़ को तो आप शुरू शुरू में ही दूर करना चाहोगे कि यार ये जो उच्चारण कर रहा है ये गलत है, हम क्या प्रयास करेंगे जब वो प्रारंभिक स्तर पर रहेगा तब ही हम ये प्रयास करेंगे कि भाई इसका उच्चारण कैसा हो, शुद्ध हो। तो अतः उच्चारण संशोधन का कार्य भी किसमें किया जाता है? प्रारंभिक कक्षाओं में किया जाता है। प्रथम विकल्प आपके प्रश्न नंबर 19 का सही आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या 20 की ओर बढ़ते हैं, देखेंगे 20वें प्रश्न को। भाषा कौशल है, शिक्षण कराना भाषा कौशल है, भाषा कौशल है, अधिगम कराना भाषा कौशल है, अनुदेशन कराना है या दक्षता प्राप्त करना है। तो देखो भाषाई कौशलों की संख्या कितनी होती है? चार होती है। एक तो होता है सुनना, एक होता है बोलना, एक होता है पढ़ना और एक होता है लिखना। ये चार भाषाई कौशल होते हैं। अगर हम बात करें पहला ये है, चौथा ये है, सबसे पहले ये विकसित और सबसे अंत में ये विकसित होता है लिखना। लेकिन अगर बात की जा रही है कि भाषा कौशल क्या है तो सिर्फ अधिगम कराना ही भाषा कौशल है या शिक्षण कराना ही भाषा कौशल है या अनुदेशन कराना भाषा कौशल है या दक्षता प्राप्त करना भाषा कौशल है। तो साथियों इनमें से जो सबसे बेस्ट विकल्प है वो आपके चौथा विकल्प, दक्षता प्राप्त करना ही क्या है, भाषा कौशल है। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न संख्या 20 में सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों 21वें प्रश्न की ओर। तो देखिएगा 21वें प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर 21 में क्या है आपके, प्रोजेक्ट विधि में शिक्षा प्रदान की जाती है, सैद्धांतिक शिक्षा प्रदान की जाती है, जीवन उपयोगी शिक्षा प्रदान की जाती है, बेसिक शिक्षा प्रदान की जाती है या फिर नैतिक शिक्षा प्रदान की जाती है। तो जो प्रोजेक्ट विधि, प्रोजेक्ट विधि को हम हिंदी में किस नाम से जानते हैं साथियों? परियोजना विधि के नाम से इसको जाना जाता है। तो प्रोजेक्ट विधि में जिस प्रकार की शिक्षा प्रदान की जाती है वो कौन से प्रकार की शिक्षा है? क्या वो सैद्धांतिक है? जी नहीं, इसमें सैद्धांतिक शिक्षा प्राप्त प्रदान नहीं की जाती है, ना ही नैतिक शिक्षा। बेसिक या जीवन उपयोगी, तो भाई बेसिक शिक्षा तो महात्मा गांधी का नाम आता है, प्रोजेक्ट विधि किलपैट्रिक की है। तो प्रोजेक्ट विधि में जिस प्रकार की शिक्षा प्रदान की जाती है वो है जीवन उपयोगी शिक्षा। कैसी शिक्षा प्रदान की जाती है? जीवन उपयोगी शिक्षा इसमें प्रदान की जाती है। सेकंड विकल्प 21 का सही आंसर है साथियों। 22 की ओर बढ़ेंगे, देखिएगा बाईसवें प्रश्न को। प्रस्तावना का मुख्य उद्देश्य है उद्देश्य कथन करना, प्रस्तुतिकरण करना, नवीन ज्ञान ग्रहण हेतु तत्पर करना और नवीन ज्ञान ग्रहण डबल बार हो गया यार ये तो एक को हटा दो आप, इनमें से कोई नहीं। चौथा है, चौथा विकल्प क्या है? इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है ना, ये मान के चलो।
प्रस्तावना का जो मुख्य उद्देश्य है, उद्देश्य कथन करना, जी नहीं, प्रस्तुतिकरण करना भी नहीं, बल्कि प्रस्तावना का जो मुख्य उद्देश्य माना जाता है वो होता है नवीन ज्ञान को ग्रहण करने हेतु तत्पर करना। हालांकि ये मेरी मिस्टेक है, तो यहाँ पर प्रश्न वैसे बोनस योग हो, हो जाता है, लेकिन एग्जाम में होता नहीं है साथियों ऐसा। ऐसे एक जैसे दो ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेंगे। चौथा विकल्प क्या है, इनमें से कोई भी नहीं। और सबसे बेस्ट आंसर देखो, चौथा भी सही है, वैसे दोनों एक जैसे ऑप्शन है कि प्रस्तावना का मुख्य आधार होता है, मुख्य उद्देश्य होता है नवीन ज्ञान ग्रहण हेतु तत्पर करना, कि जो बच्चों को हम नवीन ज्ञान प्रदान करना चाहते हैं वो उसे सीखने के लिए आंतरिक रूप से तत्पर रहो। इसी वजह से क्या की जाती है, प्रस्तावना की जाती है, प्रस्तावना प्रश्न पूछे जाते हैं। तो थर्ड विकल्प 22 में सही है, 23 की ओर बढ़ेंगे। तेईसवें प्रश्न में क्या है, मूल्यांकन का क्षेत्र परीक्षा से होता है, सीमित होता है, विस्तृत होता है, समान होता है या संकुचित होता है। तो मूल्यांकन का क्षेत्र परीक्षा से कैसा होता है साथियों, अगर हम बात करें तो मूल्यांकन का क्षेत्र परीक्षा से, परीक्षा किसमें ली जाती है, मापन में आती है भाई। परीक्षा किसमें आती है, मापन में आती है। और मापन और मूल्यांकन दोनों चीज़ें अलग अलग होती है, ठीक है ना। मापन और मूल्यांकन हालांकि दोनों एक दूसरे के पूरक है, लेकिन मापन का क्षेत्र छोटा होता है और मूल्यांकन का क्षेत्र बड़ा होता है, विस्तृत या व्यापक होता है। किसका क्षेत्र, मूल्यांकन का। किससे साथियों, परीक्षा से। तो समान, सीमित या संकुचित नहीं, विस्तृत या व्यापक आपका जो दूसरा विकल्प है 23 में, ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। 24 की ओर बढ़ेंगे साथियों। किसी प्रश्न में कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। चौबीसवां प्रश्न देखेंगे, 24 में है आपके, दृश्य श्रव्य शिक्षा से तात्पर्य नहीं है। शिक्षा को अधिक रोचक बनाना, शिक्षा को स्थायी बनाना, शिक्षा को अधिक प्रभावकारी बनाना और शिक्षा को निष्प्रयोजन बनाना। तो दृश्य श्रव्य शिक्षा से तात्पर्य जो नहीं है उसका अर्थ आपको 24 में बताना है। देखो, दृश्य श्रव्य शिक्षा का मतलब है वह शिक्षा जिसमें बालक को हम कोई चीज़ पढ़ा रहे हैं तो दृश्य श्रव्य सुनाई भी दे रहा है, दिखाई भी दे रहा है, ठीक है, दो दो इंद्रियां एक साथ काम कर रही है। तो इसका हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, ताकि शिक्षा अधिक रोचक बने, शिक्षा स्थायी बने, मतलब जो ज्ञान हम बच्चे को दे रहे हैं वो अधिक स्थायी हो, शिक्षा को अधिक प्रभावकारी, जो हम पढ़ाना चाहते हैं वो अधिक प्रभावकारी हो, शिक्षा को निष्प्रयोजन बनाना, निष्प्रयोजन मतलब बिना उद्देश्य का। तो जो हम पढ़ा रहे हैं वो बिना उद्देश्य के पढ़ाते हैं क्या? जी नहीं, कुछ भी हम पढ़ाते हैं बच्चों को तो उसका एक निश्चित उद्देश्य होता है। तो फोर्थ विकल्प आपके क्या हुआ, गलत हुआ। 24 में फोर्थ विकल्प आपका आंसर होगा साथियों। 25 की ओर बढ़ेंगे, पच्चीसवां प्रश्न, भाषा प्रयोग एक कौशल से संबंधित पक्ष नहीं है। भाषा ज्ञान गम्य है, भाषा अभ्यास गम्य है, भाषा एक सामाजिक व्यवहार है और भाषा अनुकरणात्मक है। तो प्रश्न को थोड़ा समझना और समझ करके प्रश्न का जो सही उत्तर है उसका चयन आपको 25 में करना है। देखिए आंसर 25 में, तो भाई अनुकरणात्मक तो होती है, भाषा में हम अनुकरण करके सीखते हैं।
सामाजिक व्यवहार भी इसको माना जाता है और अभ्यास के माध्यम से भी हम भाषा सीखते हैं। तीनों बिल्कुल सत्य है। विकल्प नंबर जो एक है भाषा ज्ञानगम्य है, ये आपका आंसर होगा ट्वेंटी फाइव में। ट्वेंटी सिक्स की ओर बढ़ेंगे साथियों। छब्बीसवें प्रश्न में क्या है आपके, ब्लू प्रिंट ढांचा तैयार करने में उपयोगी नहीं है। शिक्षक निर्मित सामग्री, शिक्षण के लक्ष्य, पाठ्यवस्तु के प्रकरण और प्रश्नों के प्रकार। तो ब्लू प्रिंट ढांचा तैयार करने में जो उपयोगी नहीं है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या 26 में करना है। कौन सा विकल्प आपके 26वें प्रश्न का सही आंसर है? आंसर देखें साथियों 26 में कौन सा आंसर सही रहेगा। देखो ब्लू प्रिंट ढांचा कब तैयार किया जाता है? जब हमें कोई प्रश्न पत्रों का निर्माण करना है, मतलब कोई पेपर बनाना है, तो शिक्षण के लक्ष्यों का भी उसमें प्रयोग किया जाता है, पाठ्य वस्तु के प्रकरण भी उसमें आते हैं और प्रश्नों के प्रकार की, किस प्रकार के प्रश्न आप उसमें रखोगे, ऑब्जेक्टिव के कितने रहेंगे, निबंधात्मक किसने कितने रहेंगे, लघुत्तरात्मक कितने रहेंगे, अति लघुत्तरात्मक कितने रहेंगे, इत्यादि इत्यादि। लेकिन साथियों उसमें शिक्षक निर्मित सामग्री जो है साथियों ये ब्लू प्रिंट ढांचा तैयार करने में उपयोगी नहीं मानी जाती है। तो विकल्प एक ट्वेंटी सिक्स का सही उत्तर है। ट्वेंटी सेवन की ओर बढ़ते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न देखेंगे। सत्ताईसवें प्रश्न में क्या है, सत्र की समाप्ति पर प्रयुक्त होता है नियोजनात्मक मूल्यांकन, निर्माणात्मक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन, संकलनात्मक मूल्यांकन। तो सत्र की समाप्ति मतलब जब वर्ष पूरा होने वाला होता है तब एग्जाम, जिसको हम वार्षिक परीक्षा के नाम से भी जानते हैं। जब वार्षिक परीक्षा जो होती है साथियों, तो इस प्रकार की परीक्षा को कौन से मूल्यांकन में सम्मिलित किया जाता है? देखो इसका सही आंसर है ट्वेंटी सेवन में आपके जो फोर्थ विकल्प है संकलनात्मक मूल्यांकन, जिसको हम योगात्मक मूल्यांकन के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? योगात्मक मूल्यांकन के नाम से भी इसको जानते हैं। इसको संकलनात्मक कह दो या योगात्मक कह दो, ये सत्र की समाप्ति पर प्रयुक्त किया जाता है। फोर्थ विकल्प ट्वेंटी सेवन में सही है। बाकी नियोजनात्मक मूल्यांकन या निर्माणात्मक मूल्यांकन ये तो लगातार चलने वाला मूल्यांकन है, जिसको रचनात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं निर्माणात्मक को, तो ठीक है। निदानात्मक भी लगातार चलता ही रहता है। तो ये फोर्थ विकल्प ही ट्वेंटी सेवन का सही उत्तर है। ट्वेंटी एट की ओर बढ़ेंगे साथियों। अट्ठाईसवां प्रश्न है, दृश्य श्रव्य श्रव्य दृश्य साधन कौन सा है? चल चित्र, चित्र, चित्र विस्तारक और रेखा चित्र। तो देखो श्रव्य दृश्य जिसमें हमें श्रव्य सुनाई भी देता है, दृश्य दिखाई भी देता है। तो चित्र में तो सिर्फ दिखाई देता है, रेखा चित्र में भी सिर्फ दिखाई देता है, चित्र विस्तारक में भी सिर्फ दिखाई देता है, लेकिन चलचित्र में क्या दिखाई भी देता है और सुनाई भी देता है। अतः चलचित्र श्रव्य दृश्य साधन में आता है। विकल्प एक ट्वेंटी एट का सही उत्तर है। अब सेकंड लास्ट उनतीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, ऐप को डाउनलोड जरूर करिएगा साथियों, क्योंकि अभी तक आठ हज़ार से अधिक लोगों ने ऐप को डाउनलोड किया है और हजारों विद्यार्थियों ने कोर्स ज्वाइन कर रखा है। पाँच जनवरी से जो आपके मेगा टेस्ट सीरीज चलाई जाएगी वो आपके लिए एग्जाम के लिए बेहद ही ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाली है साथियों। तो निश्चित रूप से आपको डाउनलोड जरूर करिएगा, लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है। देखो उनतीसवां प्रश्न है, हर्बर्ट उपागम के पद है तीन, पाँच, आठ और नौ। हर्बर्ट उपागम के पदों की बात की जा रही है। हर्बर्ट की पंचपदी नाम सुना होगा, पदों की संख्या कितनी है? पाँच है। ठीक है, विकल्प दो आपके उनतीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। अंतिम और तीसवां प्रश्न देख लेते हैं। अंतिम और तीसवें प्रश्न में क्या है आपके साथियों? तीसवां और अंतिम प्रश्न है, गद्य शिक्षण में शब्दार्थ स्पष्ट करने की विधि है। प्रश्नोत्तर विधि, व्यास विधि, उद्बोधन विधि और खंडान्वय विधि। तो गद्य शिक्षण, गद्य शिक्षण में क्या-क्या चीज़ें आती है? जैसे आपके कहानी है, जैसे आपके निबंध है, जैसे आपके एकांकी वगैरह, ये चीज़ें, नाटक है, ये चीज़ें गद्य शिक्षण में आ जाती है साथियों। इसमें कोई कठिन शब्द आ जाता है तो शब्दार्थ स्पष्ट करने के लिए जिस विधि का प्रयोग किया जाता है वो विधि है उद्बोधन विधि। कौन सी विधि है? उद्बोधन विधि। थर्ड विकल्प आपके तीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। तो ये कंप्लीट होता है शैक्षणिक रीति विज्ञान का पेपर नंबर आठ। कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा साथियों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।